पूरा माहौल ऐसा है, कोई नहीं जानता कि कौन पॉजिटिव है कौन निगेटिव है, तो जांच भी तुरंत करवानी चाहिए। और जांच में जो परेशानी आ रही है, जो समय लग रहा है, उसका इंतज़ार न करके उस इलाज शुरू कर देना चाहिए।
कोरोना की जो सेकेंड वेव है वो कितनी घातक है ये हम देख रहे हैं और समझ रहे हैं। जिस तरह से अस्पतालों में एक भीड़ भाड़ का माहौल है, लोग परेशान हैं, लेकिन सब डॉक्टरों से बात हो रही है तो डॉक्टर अपनी एक राय दे रहे हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है जो हम लोग हमेशा भूल जाते हैं, उस पर ध्यान देने के लिए अभी हमारी डॉक्टर आर. एन. चौरसिया जी से बात हुई, तो हमारा ये फर्ज बनता है कि हम उसको आप तक शेयर करें और बताएं कि आखिर किस तरह से हम इससे और अच्छी तरह से लड़ सकते हैं और अपने चाहने वालों को, अपने खुद को बचा सकते हैं इस बड़ी बीमारी से। तो डॉक्टर साहब से हम बात करते हैं और कुछ पॉइंट्स हैं जिसको आपको बहुत ध्यान रखना है और वो आपके लिए बहुत कारगर साबित होंगे, क्योंकि मुझे लग रहा है तो मैंने कहा कि आपको भी शेयर करके बताएं। डॉक्टर साहब, बिफोर प्रिंट में आपका स्वागत है और मैं ये जानना चाहता हूं कि ऐसी क्या चीजें हैं जिसमें कि हमको पहले जो है बहुत सतर्क होकर काम करना है, क्योंकि सारी चीजें तो चल रही हैं लेकिन नया क्या है इसमें?
तकरीबन तीन हफ्ते हो रहे हैं ये जो कोरोना की सेकेंड वेव चल रही है। इसमें हमने बहुत से अनुभव किए और बहुत तरीके की समस्याओं के भी अनुभव किए और निरंतर हम उससे कुछ सीखने और समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें जो बातें कुछ निकल कर सामने आ रही हैं वो ये हैं कि जैसे ही ये बीमारी अपना असर डाल रही है, इसके लक्षणों को पहचानने की ज़रूरत है। जैसे मैं कहना ये चाहता हूँ कि किसी किस्म की कोई जुकाम, कोई खांसी, कोई गले में तकलीफ़ या सांस में तकलीफ़ अगर शुरू होती है तो उसको किसी भी कीमत पे नज़रअंदाज ना किया जाए और ना उस पे समय बर्बाद किया जाए। इसको प्रारंभिक लक्षण मानकर मानकर और स्वीकार कर और इसके इलाज की शुरुआत कर दी जाए, जिससे कि समय बर्बाद ना हो। चूँकि पूरा माहौल ऐसा है, कोई नहीं जानता कि कौन पॉजिटिव है कौन निगेटिव है, तो जांच भी तुरंत करवानी चाहिए। और जांच में जो परेशानी आ रही है, जो समय लग रहा है, उसका इंतज़ार न करके उस इलाज शुरू कर देना चाहिए।
डॉक्टर साहब, एक सबसे महत्वपूर्ण चीज ये आ रही है कि यदि गवर्नमेंट ने एक कोरोना किट आपको दे दी है, उसमें ये प्रिस्क्राइब्ड दवाइयां हैं, उसके अलावा कुछ आप ले नहीं सकते हैं, तो ऐसा क्या किया जाए कि उस दवाइयों के अलावा उसमें भी क्या ध्यान देना देने वाली बात है कि आप उसकी चपेट में ना आए।
दरअसल जो एक प्राइमरी ट्रीटमेंट है उसको गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया, कोरोना किट के नाम से कर दिया है। वो सिर्फ इसलिए है कि जैसे ही शुरुआत हो तो उस किट का इस्तेमाल शुरू हो जाए, जिससे कि बीमारी बढ़ने ना पाए और ज़रूरत पड़ने पे आगे जो भी संशोधन उसमें किए जाने हैं वो कर कर दिए जाएं। इसमें जैसे उन्होंने एक एंटीबायोटिक दे दिया है, पैरासीटामोल दे दिया है, विटामिन्स दे दिए हैं, इम्यूनिटी बढ़ाने की दवाइयाँ दे दी हैं, आइवरमेक्टिन दे दी है। तो ये जो बेसिक दवाइयाँ हैं ये लेने में कोई हर्जा नहीं है। उसके लिए ये नहीं कि रिपोर्ट पॉजिटिव आए तब हम शुरू करें, इसको तुरंत शुरू कर देना ही लाभदायक है और इसका फ़ायदा भी होता है। रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाने के बाद में डेफिनेटली ये अंडर मेडिकल सुपरविज़न होना चाहिए। जहाँ तक इस समय की बात है, बहुत सी मेडिकल एडवाइस उपलब्ध है, इन जनरल तो उपलब्ध नहीं है लेकिन उपलब्ध है, तो उसकी राय लेकर के ही इसमें काम होना चाहिए। देखिए, पहला फेज़ है कि लक्षण शुरू हुए, हमने उसको समझ लिया, हमने उसको मान लिया, हमने इलाज शुरू कर दिया, हमने जांच के लिए भेज दिया, जांच हमारी पॉजिटिव आई, एक फेज़ यहाँ पर पूरा हो गया। अगर जांच पॉजिटिव आती है तो उसके बाद दूसरी जांचों का सिलसिला शुरू होता है। और ख़ास तौर से मैं आपका ध्यान इस बात के लिए आकर्षित करना चाहता हूँ कि जिन लोगों को कुछ बीमारियां और हैं, सबसे ज़्यादा जो दिक्कत हो रही है, जो दूसरी बीमारियों से ग्रसित लोग हैं, उनकी परेशानियां बहुत ज़्यादा हैं। उसमें चाहे ब्लड प्रेशर हो, चाहे डायबिटीज़ हो, चाहे हार्ट की बीमारी हो, लंग की बीमारी हो, किडनी की बीमारी हो, लीवर की बीमारी हो, तो ऐसी बीमारियों से जो लोग ग्रसित हैं उन्हें इस समय बहुत होशियार रहने की ज़रूरत है। उनके एंड पे किसी किस्म की लापरवाही बहुत मुश्किल में डाल दे रही है और जान लेवा बन जा रही है। तो इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखना है। ऐसे लोगों में जो कोविड के बायोकेमिकल मार्कर्स हैं, लंग फंक्शन टेस्ट हैं, किडनी फंक्शन टेस्ट हैं, डी डाइमर है, I L six है, एल डी एच है, सी आर पी है, ये जो मार्कर्स हैं इनको करवाने की तुरंत ज़रूरत होती है, क्योंकि ये यही लोग जो हैं वो गंभीर रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, गंभीर बीमारी के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इनका इनका इनकी जांच होना ज़रूरी है और जांच के साथ में उस पर फिर मेडिकल एडवाइस की यहाँ पर ज़रूरत होती है कि उन्हें किसी डॉक्टर के संपर्क में रह करके इन जांचों के बारे में पूरी तरह से समझ करके उसके आगे का इलाज निश्चित करना है। यहाँ पर जैसे सीटी स्कैन जो है, एचआरसीटी बोलते हैं, वो भी एक बहुत बढ़िया टूल है इस वक्त ऐसे लोगों के लिए। इन जनरल की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिनको तकलीफें हैं, जिनको लंग डिसीज पहले से है, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है और वो करवा लें। अगर स्कोर उसका दस से कम आता है तो आराम से रहें, लेकिन दस से ज़्यादा आता है तो वो होशियार हो जाएं। और वही जो लंग की कंडीशन है वही आगे चल के दिक्कत देती है, इसलिए वहाँ पर इलाज की बहुत सख्त ज़रूरत है और बहुत क्लोज ऑब्जर्वेशन में इलाज होना चाहिए, क्लोज मेडिकल सुपरविज़न में इलाज होना चाहिए, एक्सपर्ट्स के हाथ में इलाज होना चाहिए। वो उसकी उसकी जो भी राय है, उसमें जो भी दवाइयाँ हैं वो दवाइयाँ ऐसी हैं जो घर पे नहीं शुरू की जा सकती हैं, ना देना चाहिए उनको। जो आईवी ट्रीटमेंट हम लोग बोलते हैं वो हॉस्पिटल में ही पॉसिबल है और वहीं पर देना चाहिए। एक चीज़ और जो इसमें परेशान करती है, अगर टेम्परेचर होने के बाद नॉर्मल हो गया है तो अच्छी बात है, घर में इलाज हो जाएगा। लेकिन किसी लेवल पे ऑक्सीजन का लेवल हमेशा ध्यान रखने की बात है। दिक्कत वहां शुरू होती है जहां ऑक्सीजन लेवल गिरना शुरू हो जाता है। ऑक्सीजन लेवल के गिरने को एक संकेत मान के, घातक संकेत मान के उस पर काम करना चाहिए। हम ये देख रहे हैं, हम ऐसा अनुभव कर रहे हैं कि ऑक्सीजन का लेवल कम होना शुरू हुआ, लोग सिलेंडर के पीछे भागने लगे, सारा दिन उन्होंने सिलेंडर बर्बाद कर दिया। अरे सिलेंडर आपको मिल भी जाएगा तो आप कैसे ये निश्चित कर पाओगे कि कितनी ऑक्सीजन देनी है, कितने टाइम तक देनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। मैं यहाँ पर यह कहना चाहता हूँ कि ऑक्सीजन गिरने की चेतावनी को गंभीरता से लेकर के ऐसे मरीज को सिर्फ और सिर्फ भर्ती करवाने की ज़रूरत है, उसे ऑक्सीजन के इंतज़ाम से नहीं इलाज उसका किया जा सकता है, क्योंकि वो किस लेवल तक जाएगा ये कहना मुश्किल हो जाता है।
तो अभी आपने देखा कि ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, ये पहले आपने शायद ना सुनी हो कि जैसे ही आपको ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं तो आपको इंतजार करने की जरूरत नहीं है, आपको गंभीर हो जाना है और तुरंत जांच करानी है, जांच की रिपोर्ट का इंतजार नहीं करना है, लापरवाही नहीं करनी है। तो ये सब सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इसको यदि आप करते हैं तो ये निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि आप इस घातक बीमारी से बहुत हद तक बच सकते हैं। बिफोर प्रिंट के लिए विकास बाजपेयी की कानपुर से रिपोर्ट।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।